ओम स्री गनिशायन मदूस्तो एश्ट्रू समाधन यूट्यूग चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 नवंबर सौंबार के रासी फल के बारे में कीह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन ची जो से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अप आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सकें चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करक राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज सामाजिक मान सम्मान प्रतिष्ठा प्राप्त होने की संभवना अच्छी है इसलिए अपना प्रियास कर अच्छी सफलता प्राप्त होने में सफल आज आप हो सकते हैं आप एक सुल्जे हुए वक्ती हैं और हर किसी कार्रे को समय कैनुसार करने का प्रतन करते हैं इसलिए आपको काम्याबी अच्छी प्राप् भी आज हो सकती हैं अचानक फाइदा होने के आज अनी को योग बन रहे हैं आपको किसमत का साथ आज मिलने वाला है पैसों के कामकाज भी आप सुबा सुबा ही निम्टा ले निजी जीवन और आफिस दोनों मामलों में तनाव और दवाव खत्म होगा नए और दिल्चस्प के मिलने के आज योग बन रहे हैं जिहां दोस्तो आर्थिक लाव के आज आपके लिए अनी को योग हैं किसी महत्पपूर्ण कार्रे की सार्थक्ता के लिए प्रतन सीर होगा कठिन परिश्चरम से रचनात्मक योजनाव को सार्थक करने में सफल रहेंगे पुराना अठका के पीछे धनका आज व्या होगा इस्वर की आरादना आपके मन को सांती प्रदान करेगी आपका उत्तम प्रदसन आपके पड़ते दिंदियों के लिए चोकां देने वाला रहेगा आपके कर रहे इस तल पर आपको अपार सफलता हासिल होगी फिर चाहे वो पद्दुनती ह या मान सम्मान वैवसाय करने वाले जातक कुछ नया काम शुरू कर सकते हैं जिहा दोस्तो आज आप अपना सर्वसेष्ट देने की कोशिस करें और जिसका पेढ़नाम आपको सकारात्मक रूप से मिलेगा किसी नई जगा घुमने जाने का अफसर मिलेगा जिस कारण आपकी उर्जा और उत्सा दोनों में ही व्रद्दी होगी परिवार के साथ किसी धर्मिक इस्थल पर भी आप आज जा सकते हैं जै दोस्तों समय आज आपके पक्ष में हैं प्रकरती आपको जोस और खुसी के माहुल का उपहार दे रही है इन उपलब्दियों का भरपूर आप दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेडिव हो सकता हैं दोस्तों आपके मन पर नकारात्मक विचारों का आकर्मन होने से मन में हतासा रहेगी एनेतिक और प्रमानिक कार्रे विबत्ती में आज आपको डाल सकता है इसलिए संबब हो तो उससे दूर ही रह कारे भार की आज अधिकता रहने से मानसिक ऐस वस्तता भी हो सकती है संतान की चिंता भी आज आपको रहेगी साथे साथ आपकी आमांदनी अच्छी रहेगी परन्तु आमांदनी के साथ साथ आपके खर्चों में में विरद्धी होने की संभावना है ऐसे में आपको अपनी आमंदनी और खर्चों में टाल मेल बिठाने के लिए अपने खर्चों में कटोती करनी होगी साथि साथ यदि आप वेपार करते हैं तो आपके वेपार में मुनाफा होगा आप महेंगी वस्तूओं को खरीद सकते हैं परन्तु आपको अपने महेंगे सोक पर रोक लगानी होगी अन्यता आपके सामने आर्थिक संकट भी आ सकता है और दोस्तो साते सात जरूरत है बात चीत में गरीमा बनाए रखने की आपकी क्रोध में की गई बात किसी से मतबेद उत्पन कर सकती हैं और दूसरों से रखी गई उपेक्छा भी आपके स्वैम के लिए मायूसी पैदा करेंगे दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आपको बहुती धहरे से काम लेना होगा और प्रते कदम बहुती सोच समझ कर ही आगे बढ़ाना होगा तब ही आप एक शुक में दामपत्य जीवन का आनंद लेने में शक्षम होंगे जह दोस्तो साथ साथ जीवन साथी की भी आज तरक्की होगी लव लाइफ के मामलों में भी सितारों का आज आपको भरपूर साथ मिलेगा मानसिक दवाव के बावजू खुस रहने की आज आप कोसिस करेंगे जह दोस्तो जीवन साथी से संबंद में मदूरता आएगी जिससे खुसनुमा माहूल बना रहेगा लव मेरिज के च्छुक लोगों के लिए समय बहुती अच्छा है विवा के लिए निर्ने लेने का दोस्तो बात कर लेते हैं आज आ आरे भार के अधिकता रहेगी और दिन भागदोर में बीतेगा यदि आप नौकरी करते हैं और किसी तरह के निवेश की योजना बना रहे हैं तो उसमें आज आपको सफलता मिल सकती है और सवें के अनुसार आपको निवेश भी करना पड़ सकता है जो आपके लिए अवस् कुसियां बढ़ेंगी परिवार के साथ अच्छा समय व्यतित आप कर पाएंगे और उनका पूर्ण सयोग भी आपके साथ रहेगा विज्ञान एम तकनीकी से जुड़े जातकों को सफलता के लिए अधिक प्रियास करने होंगे काम्याबी के लिए जम कर मेहनत करने की आपक की संभावना हो सकती है इसलिए अपने स्वास्त के पिरती आज आपको विशेश रूप से ख्याल रखने की आवश रकता है आज आप अपने खानपन पर विशेश रूप से ध्यान दें अपनी दिंचरिया को आज आप सुचारों रूप से सही बना कर रखें और साथ साथ वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद अपनी श्रद्धा के अनुशार अपने शामर्थ के अनुशार चावल दूद या फिर चांदी का दान करें जहां दोस्तो ऐसा करने से भगवान शिव प्रसन होने के साथ साथ आपका चंद्रमा भी मजबूत होता है इससे जीवन में तरक्की की राहें लगातार खुलती चली जाती हैं जहां दोस्तो ऐसा करने से भगवान भूले नात के असिरवाद से आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कर रहें बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान भूले नात का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भूलेना तवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद